हेलो स्टूडेंट, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स की, जो फर्स्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फाइव तक डिस्कशन किया था, वो हम जाएँगे क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कहा है, during a sale a shop offer discount ten percent on the market price of all the items. What would a customer have to pay for a pair of jeans market at one thousand four hundred fifty and two shirt market at eight hundred fifty each. देखो, जो वन थाउजेंड फोर हंड्रेड फिफ्टी है वो मार्केट प्राइस है किसकी, जीन्स की, और जो टू शर्ट है उसकी मार्केट प्राइस क्या है, एट हंड्रेड फिफ्टी, यानी एक की एट हंड्रेड फिफ्टी, और यहाँ इसने कितनी शर्ट खरीदी है, टू खरीदी है, और उसको डिस्काउंट हो रहा है टेन परसेंट का, तो कस्टमर को कितने रुपीज़ जो है पे करने हैं। <clears throat> तो एम पी हमारी क्या है, रुपीज़ वन फोर फाइव ज़ीरो। अब डिस्काउंट हो रहा है हमारा टेन परसेंट का, तो डिस्काउंट निकालने के लिए क्या होगा, टेन परसेंट ऑफ डी जब हम निकालते हैं तो कैसे निकालेंगे, टेन परसेंट ऑफ जो मार्केट प्राइस होती है उस पर निकालते हैं, वन फोर फाइव ज़ीरो। तो हमने क्या निकाला, डिस्काउंट परसेंट निकाला, जो निकल के क्या आएगा हमारा discount percent D is equal to क्या निकल के आया, जब हम सॉल्व करेंगे तो one forty five. Okay student, अब क्या करना है, हमको मालूम है एस पी क्या होती है, मार्केट प्राइस माइनस डिस्काउंट। तो मार्केट प्राइस में से हमने डिस्काउंट सॉल्व कर दिया तो हमारा क्या निकल के आई एस पी, एस पी हमारी निकल के आएगी मार्केट प्राइस में से, जो मार्केट प्राइस थी हमारी वन फोर फाइव ज़ीरो, उसमें से हमने डिस्काउंट को सब्ट्रैक्ट करा तो हमारी मार्केट प्राइस आ गई वन थ्री फाइव, तो ये हमारी सेलिंग प्राइस आ गई वन थ्री फाइव ज़ीरो, यानी एक हज़ार तीन सौ पचास, one thousand, sorry one three zero five. Okay student, अब हमें ये एस पी मालूम पड़ गई। अब मार्केट प्राइस टू शर्ट की क्या है, एक की तो हमें पता है कि हमारी एट हंड्रेड फिफ्टी है, तो टू की, की क्या, टू की क्या हो जाएगी एम पी, एम पी हो जाएगी रुपीज़, उसकी जस्ट डबल टू से मल्टीप्लाई करके करेंगे वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। इसी तरह हम डिस्काउंट निकालेंगे। डिस्काउंट क्या होता है, डिस्काउंट इज इक्वल टू होता है जो जितना परसेंट डिस्काउंट है, टेन परसेंट का डिस्काउंट दिया है, टेन परसेंट ऑफ Rupees one seven zero zero. जो मार्केट प्राइस होती है उसका टेन परसेंट, जो अगर टेन परसेंट दिया तो टेन परसेंट, अगर ट्वेंटी दिया तो ट्वेंटी, तो इससे हमें डिस्काउंट निकल आएगा। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा डिस्काउंट निकल के आता है rupees one seven zero. Okay student, अब हमारी फिर से एस पी क्या निकल के आएगी, मार्केट प्राइस में से हम सेलिंग प्राइस को, मार्केट प्राइस में से हम डिस्काउंट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। हमारी मार्केट प्राइस क्या थी, वन सेवन ज़ीरो ज़ीरो दो शर्ट की, और उसमें से हमने डिस्काउंट सब्ट्रैक्ट करा तो हमारी क्या वैल्यू आई, वन फाइव थ्री ज़ीरो। अब वो पूछ रहा है टोटल सेलिंग प्राइस, क्योंकि एक तो उसने दो, एक तो उसने पेयर ऑफ जीन्स खरीदी है और दो शर्ट खरीदी है, तो वन फाइव थ्री ज़ीरो में हम किसको ऐड कर देंगे, वन थ्री जीरो फाइव को ऐड कर देंगे, तो जिससे क्या होगा हमारा आंसर आ जाएगा। ओके स्टूडेंट, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। A milkman sold two of his buffaloes for twenty thousand each, one of he made a gain five percent and other the loss of ten percent. Find his overall gain और लॉस। हमें बताना है कि ओवरऑल गेन हो रहा है कि लॉस हो रहा है। तो पहले हमें क्या करनी पड़ेगी स्टूडेंट, सी पी फाइंड करनी पड़ेगी। जैसे हमने क्वेश्चन नंबर फाइव में किया था ना, वैसे ही आपको क्या करना है, पहले सी पी फाइंड करनी पड़ेगी। उसी तरह से आपको ये सवाल जो है आपको सॉल्व कर देना है। उसमें भी अलग-अलग तरीके से बेचा था, इसमें भी यही है। यहाँ पे पहले हमें बस सी पी फाइंड करनी पड़ेगी, वहाँ पे सी पी दी हुई थी क्वेश्चन नंबर फाइव में, यहाँ पे हमें सी पी फाइंड करनी है। ओके स्टूडेंट, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट में कहा है the price of TV is thirteen thousand, the G S T charge on it the rate twelve percent, find the amount that Vinod will have to pay if he buy it. तो कितना उसने पे किया है, तो हम क्या करेंगे इसमें student, twelve percent of thirteen thousand निकालेंगे। जो twelve percent of thirty thousand निकालेंगे, जो निकल के आएगा उसको फिर हम क्या कर देंगे, थर्टीन थाउजेंड में ऐड कर देंगे। तो हमारी जो क्या निकल के आ जाएगी, विनोद ने जो पे किया है वो प्राइस निकल के आ जाएगी, क्योंकि उसने ट्वेल्व परसेंट जी एस टी और दिया है थर्टीन थाउजेंड पे। ओके स्टूडेंट, अब हम क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा है Arun bought a pair of skate at a sale where the discount given was twenty percent, if the amount he pays one thousand six hundred, find the market price. हमको क्या करना है, मार्केट प्राइस निकालनी है। अरुण को डिस्काउंट मिला है ट्वेंटी परसेंट और सेलिंग प्राइस दी हुई है यहाँ पे। अब स्टूडेंट माना कि मार्केट प्राइस जो है हमारी एक्स है, ठीक है, और डिस्काउंट परसेंट का फॉर्मूला क्या, डिस्काउंट परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, Discount percent is equal to discount upon M P multiply by hundred. Okay student, तो इस फॉर्मूले से हम क्या निकालेंगे, डिस्काउंट निकालेंगे, क्योंकि एम पी हमें मालूम नहीं है, इसने हमने एम पी एक्स मानी है। तो हमारा जो डिस्काउंट निकल के आएगा सॉल्व करने के बाद, ये डी is equal to हमारा आएगा twenty upon hundred multiply by x, तो ये आ जाएगा हमारा one upon five x. Okay student, अब क्या करना है, हमें मालूम होता है डिस्काउंट is equal to क्या होता है, M P minus S P. तो डिस्काउंट हमारा क्या है, वन अपॉन फाइव एक्स, जो कि अभी हमने सॉल्व किया, और एम पी हमारी क्या है, एक्स, और हमें आ, क्या दी हुई है, सेलिंग प्राइस दी है one six zero zero. Okay student, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारी एक्स की वैल्यू निकल आएगी, यानी जो उसने एक्स हमारा क्या माना था, हमने मार्केट प्राइस माना था, तो हमारा मार्केट प्राइस हमको मालूम पड़ जाएगा। इसको सॉल्व करने के बाद आएगा two zero zero. Okay student, अब हम क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं। इसमें जो क्वेश्चन नंबर टेन है ना स्टूडेंट, इसमें यहाँ पे एट दिया हुआ है, जबकि एट की जगह हमें क्या लेना है, एट्टीन। यहाँ पे एट्टीन परसेंट की बात की गई है। और वैट को कि जीएसटी को, ये गुड जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स है, यहाँ पे पहले वैल्यू एडेड टैक्स की बात करते थे, अब जीएसटी की बात करते हैं। अब इसमें कहा है आप I purchased a hair dryer for five thousand four hundred including eighteen percent G S T, find the price before G S T was added. तो जो उसने हेयर ड्रायर खरीद हेयर ड्रायर खरीद रहा है उसमें eighty percent G S T के चार्ज लगा के खरीद रहा है, तो जब उसने जीएसटी ना हो तो उसे कितने पैसे देने पड़ेंगे। तो देखो, माना कि उसकी ओरिजिनल प्राइस है हंड्रेड रुपये और जीएसटी कितनी मान उसकी ओरिजिनल प्राइस माना, क्योंकि एट्टीन परसेंट मतलब से सौ पे अठारह रुपये उसको जीएसटी देनी पड़ रही है। तो माना कि उसकी जो let the original price of the article be rupees hundred और जीएसटी कितनी हो गई एट्टी परसेंट। अब price after GST included, अगर हम प्राइस ऐड कर दें जीएसटी में तो टेन प्लस एट्टीन, तो उसकी क्या हो जाएगी प्राइस वन हंड्रेड एट्टी रुपये हो जाएगी स्टूडेंट। अब जब हमारी S P one hundred eighty rupees है तो हमारी जो ओरिजिनल प्राइस है हंड्रेड रुपये, यानी जब हम वन हंड्रेड एट्टी रुपये पे कर रहे थे, वन हंड्रेड एट्टी रुपये का पे कर रहे हैं जीएसटी लगने के बाद, और जीएसटी ना दे तो हमें क्या करने पड़ेंगे सौ रुपये, यानी सौ रुपये हमारी ओरिजिनल प्राइस है। लेकिन अब हम कितने पे कर रहे हैं फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपये, यानी जीएसटी लगने के बाद हम five thousand four hundred price pay कर रहे हैं, तो हम जीएसटी ना लगने पे कितने पे करेंगे। तो इस तरह से सॉल्व करने पे क्या होगा हमारा Hundred multiply by five four zero zero divide by one eight eight. तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा rupees four five seven six point two seven. Okay student, यानी जो हमारा जीएसटी से पहले की जो प्राइस थी, यानी जो ओरिजिनल प्राइस थी, वो four thousand five hundred seventy six रुपये ट्वेंटी सेवन पैसे थी। जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है वो भी आपको इसी तरह से सॉल्व करना है। ओके स्टूडेंट, तो टेन वाला मैंने आपको यहाँ पे सॉल्व करके दिया हुआ है पीडीएफ में, और इलेवन वाला आप अपने आप करेंगे। यहाँ पे ये चैप्टर फिनिश होता है। Okay, thank you, bye.